दोस्तों, आजकल ना एक आईपैड के अलावा हर किस्म का टैबलेट पच्चीस हजार के आसपास में आपको मिल जाता है। थ्री के टैबलेट चाहिए वो है, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड टैबलेट चाहिए वो भी है, artistic work के लिए एस पेन वाला टैबलेट चाहिए या बैकअप ज्यादा चाहिए तो इवन दस हजार एम एच की बैटरी वाला टैबलेट भी ना ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास आपको आजकल मिल जाता है। ऐसे ही कुछ value for money feature rich tablets इस वीडियो में इंक्लूड करें मैंने। इन टोटल मैं आपको पांच से छह टैबलेट्स बताने वाला हूँ जो कि आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास मिलते हैं। And currently these included tablets are most worth deals around twenty five K. List की शुरुआत करते हैं एक नए नवेले टैबलेट से। At number five we have Galaxy tab A nine plus. Galaxy tab A nine का रिव्यू मैंने ऑलरेडी कर रखा है, but this tab A nine plus is something different. जितना वैल्यू फॉर मनी बारह हजार का टैब ए नाइन है ना, उतनी ही प्राइस के हिसाब से वैल्यू ये tab A nine plus lack करता है। But as it's a Samsung tablet, optimization, knox security वगैरह सब मिलता है आपको। दैट्स वाई पच्चीस हजार के आसपास का बेस्ट नहीं, बट हाँ एक considerable option tab A nine plus जरूर बनता है। इलेवन इंचेस का आपको मिलता है W Q X G A display, it's a LCD panel display और नाइनटी हर्ट्ज की आपको मिलती है रिफ्रेश रेट। इस प्राइस पर ये टैबलेट आईपीएस पैनल लैक करता है, but that's not a major issue because display overall काफी बढ़िया है, कलर्स वगैरह काफी अच्छे से टोन्ड है। एट मेगापिक्सल्स का आपको मिलता है रियर कैमरा एंड फाइव मेगापिक्सल्स का है फ्रंट। दोनों कैमरास ten eighty P thirty F P S recording support करते हैं। वन यू आई फाइव पॉइंट वन मिलता है आपको and out of the box Android thirteen के साथ में ये टैब ए नाइन प्लस आपको मिलेगा। For handling these specs Snapdragon six ninety five chipset है इस टैबलेट में। It's a five G chipset but इतना पावरफुल बिल्कुल नहीं है। खैर कैजुअल गेम्स वगैरह आप आराम से खेल पाओगे, but heavy games like BGMI, COD केवल लो सेटिंग्स पे प्लेबल है। बैटरी इस टैबलेट में है सेवन थाउजेंड फोर्टी एम एच की। एक ग्यारह इंच के टैबलेट के हिसाब से बैटरी साइज डिसेंट है, बट हाँ ऑप्टिमाइजेशन अच्छी है इसलिए आपको बैकअप अच्छा मिलता है। But for powering up this machine केवल फिफ्टीन वॉट्स का चार्जर मिलता है आपको एंड यह टाइम लगेगा चार्ज होने में। Along with these all things main USP इस टैब ए नाइन प्लस की है नॉक्स सिक्योरिटी। अगर आपको gaming वगैरह नहीं करनी, आपको एक अच्छी बिल्ड वाला अच्छे ब्रांड का टैबलेट चाहिए जो कि मेन चीज सिक्योर हो, trading वगैरह करनी है अगर आपको, देन उस केस में टैब ए नाइन प्लस आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। L T variant will cost you around twenty four thousand rupees. अगर आपको केवल वाईफाई चाहिए तो काफी एक्सेप्टेबल प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड में ये टैबलेट आपको मिल जाएगा। दोस्तों at number four we have one plus pad go. अगर आपको केवल एक वाईफाई टैब चाहिए और आपका बजट बीस हजार के आसपास का है, देन ये One Plus pad go आपके लिए बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन है। इलेवन पॉइंट थ्री फाइव इंचेस का टू पॉइंट फोर के display ये टैबलेट आपको ऑफर करता है। बहुत ही वाइब्रेंट पंची display इस टैब का, लुक्स वेरी नाइस। ऊपर से फोर हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस है, सो हाँ इवन इन आउटडोर्स काफी हद तक विजिबल display मिलता है आपको। एक है ना स्क्वायर शेप टैबलेट है ये। फ्रंट कैमरा आपको लैंडस्केपली प्लेस्ड मिलता है। It's a good as well as bad thing. ऐसा कैमरा सेटअप ना थोड़ा ऑड लगता है, बट हाँ ऐसा सेटअप टैब्स में काफी काम आता है। लाइक आपको क्लासेस वगैरह अटेंड करनी होगी, मीटिंग्स वगैरह अटेंड करने में landscape camera placement of a tablet turn out very useful. Eight thousand M H की बड़ी बैटरी है इस टैब में एंड हाँ for charging of this machine thirty three watts की आपको फास्ट चार्जिंग भी मिलती है। वन प्लस की तरफ से काफी ऑप्टिमाइज ऑक्सीजन ओएस ऑफर करता है टैब आपको। And for performance Helio G ninety nine chipset है इस टैब में। देखो casual gaming day to day task के लिए चिपसेट इनफ है, बट gaming में ना हीलियो जी नाइनटी नाइन पिछले स्नैपड्रैगन 695 से भी इंफीरियर है, so if you are seeking performance ये टैब आप प्रेफर मत करना। बट हाँ, day to day task, casual surfing, हल्की फुल्की gaming में कोई भी performance की कमी आपको फील नहीं होगी। बाकी इन टर्म्स ऑफ लुक्स एक काफी प्रीमियम टैब लगता है ये, एंड काफी हद तक चालीस हजार वाले वन प्लस टैब वाले लुक्स मिलते हैं आपको। Dolby Atmos supporting quad speakers भी हैं। एंड यार from every perspective one plus pad go twenty thousand rupees की रेंज का बेस्ट टैबलेट ऑप्शन साबित होता है। बट हाँ, if you want LTE variant then ये टैब आपको ट्वेंटी थाउजेंड प्लस कॉस्ट करेगा। बेस्ड अपॉन वेरिएंट्स ट्वेंटी थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के बीच में ये टैबलेट आपको मिलता है। But to be very honest पच्चीस हजार का one plus pad go is not a good deal. No doubt it's a really good tab, but पच्चीस हजार के आसपास में आपको Xiaomi Pad 6 मिल जाता है and as compare to Xiaomi Pad 6 definitely OnePlus Pad Go की performance काफी इंफीरियर है। सो हाँ यार, ट्वेंटी थाउजेंड का WiFi variant of OnePlus Pad Go is actually a worth it deal. दोस्तों at number three we have Galaxy Tab S six lite. हाँ जानता हूँ बहुत पुराना टैबलेट है ये, बट स्टिल मेरे हिसाब से सैमसंग का सबसे वैल्यू फॉर मनी टैब है ये। एंड मेन चीज artistic work के लिए तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है ये टैब। आपको एस पेन मिलता है in the box, you don't have to pay a penny extra for S pen. And S pen और एप्पल पेंसिल की एक्यूरेसी आप उन्नीस बीस ही मानो। बाकी एस पेन के साथ साथ टेन पॉइंट फोर इंचेस का display मिलता है आपको। It's a T F T L C D panel display. Outdoors में विजिबिलिटी थोड़ी कॉम्प्रोमाइज्ड है, बट हाँ it's a decent display. Eight megapixels का रियर एंड फाइव मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा है। It's a four G tab, five G SIM support नहीं मिलता आपको। एक्सिनोस का नाइन सिक्स डबल वन चिपसेट मिलता है आपको। Again it's a decent chipset, not good enough for games and all, but day to day task artistic work में आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला। और सेवन थाउजेंड फोर्टी एम एच की आपको मिलती है बैटरी एंड फिफ्टीन वॉट्स की चार्जिंग है। आउट ऑफ द बॉक्स वैसे एंड्रॉइड टेन मिलेगा आपको इस टैब में, but it's upgradable up to Android thirteen और वन यू आई फाइव मिलता है आपको। With all these things Knox security भी है। एज सच इस टैब में कोई कमियां है नहीं, चीजें आपको बल्कि एक्स्ट्रा मिलती है, like S pen in the box and all. देखो if you want a Samsung and strictly a Samsung tablet तो डेट वगैरह मत देखो आप, दो हज़ार बीस का टैब है ये, but still value for money है। Definitely you can go with this one. Based upon variants tab S six lite आपको ट्वेंटी से ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के बीच में मिलेगा। दोस्तों at number two we have Lenovo tab P twelve. मैंने टैबलेट्स बहुत सारे रिव्यू करे हैं, बट मैंने ये सोचा कभी नहीं था कि एक लेनोवो का टैबलेट पच्चीस हजार रुपए की रेंज में सेकंड बेस्ट ऑप्शन भी साबित होगा। बट ट्रस्ट मी लेनोवो ने ये टैब पी ट्वेल्व इस बार बहुत ही बढ़िया निकाला है। स्पेक्स से सुन के आप हैरान रह जाओगे। ट्वेल्व पॉइंट सेवन इंचेस का कंपेरेटिवली बड़ा थ्री के display है। यार चौदह इंच का लैपटॉप आता है, तेरह इंच का display है इस टैब का। इट्स अ रियली बिग, ऊपर से थ्री के display है, बढ़िया मल्टीमीडिया कंजप्शन होगा। आउटडोर विजिबिलिटी थोड़ी ठीक ठाक है, फोर हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस है वैसे। बाकी क्वाड जेबीएल स्पीकर है इस टैब में, डॉल्बी एटमॉस साउंड कॉन्फ़िगरेशन भी है। डिमेंसिटी सेवेंटी फिफ्टी चिपसेट मिलता है आपको। It's a really good chipset. आप इस टैब पे gaming भी कर सकते हो। Even titles like BGMI, COD medium to high settings पर इस टैब पर प्लेबल है। वाईफाई सिक्स मिलता है आपको, एंड्रॉइड थर्टीन ओएस है। बैटरी इस टैबलेट में है दस हजार दो सौ एम एच की। Battery size is really something else. Definitely backup में भी डिफरेंस है। लिस्ट के बाकी सभी टैब से आप इस टैब का बैकअप लगभग दो चार घंटे एक्स्ट्रा लेके चलो। But for charging up this brick thirty watts की फास्ट चार्जिंग मिलती है आपको, नॉट दैट फास्ट, बट हाँ सैमसंग के पंद्रह वॉट के चार्जर से बढ़िया है यार। बट दस हजार दो सौ एम एच की बैटरी थर्टी वॉट्स के चार्जर से पूरे तीन घंटे में चार्ज होती है। बाकी पेन सपोर्ट मिलता है आपको, वो अलग से लेना पड़ेगा। एंड एट जीबी की रैम है, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज, एसडी कार्ड सपोर्ट करता है tab up to one TB.
कैमरा सेटअप भी बहुत बढ़िया है। 13 मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा है। Both camera supports 1080p 60 FPS recording. दोस्तों मल्टीमीडिया कंजप्शन के हिसाब से it's are really good tablet. Segment के बाकी टैबलेट से सभी चीजें आपको एक्स्ट्रा मिलती है, इधर it's display, battery, camera setup, सभी चीजें बढ़िया हैं। हाँ, प्राइस भी थोड़ा एक्स्ट्रा है। बेस वेरिएंट इस टैब का 25000 का आपको मिलेगा एंड अगर आपको टैब के साथ में पेन चाहिए देन 30000 का tab p12 आपको कॉस्ट करेगा। लिस्ट में पहले नंबर पे आता है Xiaomi Pad 6 एंड यार ये चीज तो अनएविटेबल है बिल्कुल। पिछले साल Xiaomi Pad 5 best Android tablet था बजट में, इस साल Xiaomi Pad 6 है। Xiaomi Pad 7 ये मुझे लगता है डिसअपॉइंट नहीं करेगा। खैर बात करें अपने इस Xiaomi Pad 6 की तो यार it's the most complete budget Android tablet जो कि मैंने अभी तक यूज करा है। Performance एंड लुक से सभी चीजें आपको बिल्कुल अप टू द मार्क मिलती है। स्पेशली सेगमेंट के टैबलेट से Performance का जो गैप ये टैब आपको ऑफर करता है ना वो कुछ ज्यादा ही है। बट पहले बात करते हैं display की। इस टैब में आपको 11 इंचेस का 2.8K प्लस display मिलता है। Display supports Dolby Vision and HDR 10 2, साथ ही 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी आपको मिलती है। 13 मेगापिक्सल्स का रियर कैमरा है एंड 8 मेगापिक्सल्स का फ्रंट। साथ ही इस टैबलेट के 13 मेगापिक्सल्स के रियर कैमरे से आप 4K वीडियो शूट तक भी कर सकते हो। स्नैपड्रैगन 870 एक बहुत पावरफुल चिपसेट है as compare to previous tablets. Performance में जो गैप है ना इस टैबलेट का वो यार काफी बड़ा है। क्वाड स्पीकर है इस टैबलेट में and speaker supports Dolby Atmos sound. 8840 mAh की बैटरी है। साथ ही out of the box Android 13 ये टैबलेट आपको ऑफर करता है। यार ये Xiaomi Pad 6 अपने display, performance, स्पीकर्स, बैटरी इन सभी चीजों को साथ लेके चलता है। That's why this one is a perfect Android tablet जो कि आप 26 से 30,000 रुपीज के बीच में खरीद सकते हो। सो, दोस्तों ये थे वो सभी टैबलेट्स जो कि 25,000 के आसपास में बिल्कुल वर्थ इट डील्स है। यार अपनी ब्रांड प्रेफरेंस के हिसाब से आप इस लिस्ट का वैसे कोई भी टैबलेट ले सकते हो, बट अगर मैं आपकी जगह होता और मुझे Performance चाहिए होती तो मैं Xiaomi Pad 6 लेता। बट अगर मुझे Performance से इतना मतलब नहीं होता, मुझे artistic work वगैरह करना है, सिक्योर टैबलेट चाहिए मेरे को, तो Samsung Tab S6 Lite लेता मैं। बाकी जैसा मैंने कहा all of these tabs are worth it deals. Links आपको इन सभी टैबलेट्स की मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। From there you can easily check these out. बाकी फॉर नाउ दोस्तों that's it for today's video and as always I will meet you in the next one.